समस्कार प्रिय साथियों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान हमारे यूटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ बहुत बहतरीन जांग्या माईन का पन्ना रत्न जो आपके सामने स्क्रीन पर है इ पन्ना धारन किन परिस्थितियों में करना चाहिए सभी विश्यों पर विश्त्रित बातचीत होगी पन्ना किस धातु में पहनना चाहिए किस मंत्र के द्वारा किस समय पन्ना धारन करना उत्तम रहता है समस्त जानकारी आज की वीडियो में लेकिन इससे पहले मैं विश्य मेरा फोन नंबर मेरा वोटसप नंबर आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं आप सीधे सीधे मुझे फोन कोल या वोटसप कोल कर सकते हैं चलिए वी समय आगे बढ़ते हैं पन्ना रत्न मिथुन और कन्या राशी वाले जातकों का राशी रत्न है आपको 100% जनन कुंडली में ब पन्ना लाव करता है तो मिथं कन्या तुला मकर और कुंभ राशी एंवं लगन वाले जातक पन्ना धारन कर सकते हैं पन्ना पंचधातू और रश्टातू या सोने की अंगोठी में धारन किया जा सकता है पन्ना रत्न के साथ मोती पेहनने से बचना चाहिए पन्ना यह में तत्काल लाब करता है बुद्धि में ब्रहन होना बुद्धि का कमजोर पढ़ जाना कंसंट्रेशन ना होना सिक्षा उच्छा प्राप्ति का यौग बनाने के लिए यह किसी भी प्रकार की मांसिक बिमारी के लिए आप अच्छा पन्ना पहन करके लाब उठा सकते हैं पन्ना पहनने से ब्रहक्ति की खूप सूर्थी स्थिर हो जाती है चो कि बुद्ध को हमारी जोथिस में राजकुमार कहा गया है तो राजकुमार के दर्शा प्रछेशा रिखती का चेहरा रहता है आयू बढ़ने साथ साथ चेहरे की कौमलता बनी रहती है जाद अगिछ प